Intersection of a set, यानी कि Intersection of sets क्या होता है। जैसे कि हमारे पास इसका मतलब यही होता है कि जो कॉमन आए दोनों में उसी को हम क्या बोलते हैं, Intersection बोलते हैं। अब इसको जैसे नंबर सिस्टम में अपने पास जो भी ऑपरेशंस होते हैं इसी प्रकार हमें सेट में भी ऑपरेशन देखने हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो Intersection क्या है, एक सेट आया तो यहाँ से क्या आएगा Intersection. Intersection में भी समझने के लिए देखिएगा कि मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल क्या करूँगा, रिप्रेजेंट करने वाला हूँ। तो यहाँ से वन टू थ्री फोर फाइव ये आएगा, ठीक है। और यहाँ से आपके पास में देखिएगा कि बी एलिमेंट, बी एलिमेंट देखिएगा कि फोर यानी B set, sorry B set two four, और यहाँ पे देखिएगा कि फाइव सेवन एट नाइन ये आएगा। अब आप तो ये देख के बता दो Intersection का मतलब होता है क्या, दोनों में कॉमन। अब दोनों में कॉमन कौन कौन से, उनको थोड़ा सा क्या कर दो, गोला मारो भाई। यहाँ पे अपने पास टू है, फोर है और कौन सा है, फाइव है, और यहाँ पे भी टू है, फोर है और फाइव है। इसके अलावा और कोई कॉमन एलिमेंट है क्या, नहीं है। इसका मतलब भाई ए Intersection बी जिसको डिनोट करते हैं ए से, तो उसके अंदर उसका मतलब यही होता है कि इनमें दोनों में कॉमन एलिमेंट्स, ठीक है। अब देखिएगा कि इसका Venn डायग्राम कैसे बनाते हैं, इसी एग्जाम्पल का Venn डायग्राम देखिए, ये तो Venn डायग्राम देखिएगा। अब जो इतनी देर तक ये कटा हुआ जो पार्ट दिख रहा था ना, इसी को हम ए Intersection बोलते हैं भाई। देखिएगा कि क्या, कि ए सेट में देखिएगा कि ए सेट में टू आएगा, टू भी नहीं आएगा भाई, क्योंकि यहाँ पे जो कॉमन एलिमेंट्स आएंगे ना वो तो इसमें आ जाएंगे, इस बीच वाले खाने में। यहाँ पे क्या आएगा, टू फोर और फाइव एलिमेंट आ जाएंगे, और यहाँ पे क्या आ जाएंगे भाई, वन आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है यहाँ पे। और इससे वाले में क्या आएगा, सेवन आएगा, एट आएगा, नाइन आएगा, ठीक है यहाँ पे। तो ये आने वाले हैं यहाँ पे। अब देखिएगा कि जो कॉमन आए वो ये वाले हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं, Venn डायग्राम में इसको ए Intersection बी से डिनोट करते हैं, इस पूरे को डिनोट करते हैं ए यूनियन बी से। और यहाँ पे इनका सबका जो बाप है वो क्या है, यूनिवर्सल सेट है, जो कि यू है, समझ में आ गई। और ये आता है अपने पास, देखिएगा कि ये अपने पास ए सेट होता है, ये अपने पास बी सेट होता है। ये अपने पास देखिएगा कि Venn डायग्राम आ गया है, ठीक है जी। इस प्रकार से हम क्या करते हैं, ए Intersection बी को दिखाते हैं। ये जो बाहर वाला पार्ट आता है वो इसको ए, इस प्रकार से हम थोड़ा कलरफुल कर देते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। ये अपने पास यूनिवर्सल सेट का क्या आता है, पॉइंट आता है भाई, इस प्रकार से, ठीक है जी। तो यहाँ से देखिएगा कि अपने पास ए Intersection बी होता क्या है, उसको देखते हैं भाई। देखिए डेफिनेशन यहाँ पे, डेफिनेशन, ठीक है। डेफिनेशन क्या बोलती है कि डेफिनेशन में हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे देखिएगा, तो ये देखिएगा कि देखिएगा क्या कि लेट, वही करेंगे कि let, let set A and B are, ये नहीं करेंगे भाई, let A and B are any two sets. अब देखिएगा कि सारी जो डेफिनेशन आएंगी ना वो सिमिलर ही आएंगी, जिसे आपको याद करना आसान रहे। जब भी आपको एग्जाम में पूछे कि डेफिनेशन ऑफ Intersection, तो आप यानी कि उसको लिख पाने में समर्थ हो पाए, इसलिए तो यहाँ से क्या होगा कि द क्या लिखेंगे, the, the intersection, the intersection of A and B sets, intersection of A and B, ठीक है, is, is a set of elements which contain, contains, क्या करते हैं, कंटेन्स करते हैं common element in both sets। यानी कि जो भी हमारे पास दो, दो सेट दिए हुए हैं उनके अंदर क्या होते हैं, जो भी कॉमन एलिमेंट होते हैं उनमें क्या करते हैं, जो भी सेट बनता है उसको हम क्या बोलते हैं, Intersection बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से बोथ sets, ठीक है, and the intersection, the symbolical, रुकिएगा, the intersection, intersection is is denoted by, इसको देखिएगा कि जो यू होता है ना, जो यूनियन होता है उसको उल्टा कर देते हैं, ठीक है, उल्टा करके लटका दो भाई, इससे डिनोट करते हैं ए यूनियन बी, ठीक है। तो देखिएगा कि देन देखिएगा then intersection, intersection of A and B set है, A and B is denoted by, इसे डिनोट करते हैं हम A Intersection बी से, ये ये तो ये अपने पास ए आया और इसका Venn डायग्राम भी ऐसे का ऐसा ही आएगा, बस ये ए सेट है, ये बी सेट है, इसका जो कॉमन पार्ट है वो A Intersection बी है। तो यही है कि A and B are any two sets and the intersection of A and B is the set of element which contain common element in both set. जो ए और बी जो हमने दो सेट लिए हैं उनमें से जो कॉमन एलिमेंट आएगा वो हम लेते हैं बोथ सेट में से। Then the intersection is denoted by, जो यू होता है उसको उल्टो उल्टा लटका देते हैं, ठीक है, और the intersection of A and B is denoted by A intersection B.